माय फ्रेंड्स, क्या आप भी मेरे जैसे गार्डन को डेकोर करना चाहते हैं? डिफरेंट डिफरेंट तरीके के पॉट चाहिए और चाहते हैं कि बहुत ही खूबसूरत आपका गार्डन हो, तो उसके लिए मैं आ चुकी हूँ अपने Lucknow के चिनहट पे। ये बहुत सारा टेराकोटा का जो सामान लगता है ना, जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, चाहे फिर वो आपके garden decoration की बात हो या फिर आपके हाउस डेकोरेशन की। यहाँ पे एक से बढ़कर एक स्टैचू आपको मिल जाते हैं जो कि टेराकोटा के बने होते हैं, बिल्कुल मट्टी के ही बने होते हैं। तो मट्टी से हम सभी को जुड़ाव जो होती है ना, उसमें हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं ये टेराकोटा। और आपको पता है मेरे गार्डन में तो बहुत सालों से एक जो चौकीदार हैं वो आप सभी को बहुत पसंद है। तो आपको पता है एक मेरा चौकीदार टूट चुका है, तो उसी की भरपाई करने के लिए मैं आई हूँ चिनहट, जो कि Lucknow पे के पास, Lucknow में है। जब Lucknow आप जाने लगिए, इंटर करते हैं तभी पड़ जाती है। और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आपको स्टैचूज़ मिल जाते हैं और इस तरीके के गमले मिल जाते हैं जो कि घर को डेकोर करने के लिए या फिर गार्डन को डेकोर करने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। थोड़ा सा ये लोग प्राइस जो है वो थोड़ा सा हाई बताते हैं। अगर आप इन लोग से बार्गेनिंग करते हैं और अच्छे से बात करते हैं तो ये लोग बार्गेनिंग भी कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको एलिफेंट प्लांटर, डक प्लांटर, हिरन, घोड़े, इस तरीके के सभी तरीके के प्लांटर आपको मिलने वाले हैं। इस तरीके के लैंप मिलने वाले हैं, जिसमें अगर आप छोटा सा अगर बल्ब लगा देते हैं तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है आपके गार्डन में। इवन बालकनी वगैरह को भी आप इसे डेकोर कर सकते हैं। साथ में ही इस टाइम जैसे गर्मियाँ चल रही हैं ना, तो यहाँ पर आपको बहुत तरीके के मटके वगैरह भी मिल रहे हैं। और जैसे कि अभी कहा जा रहा है ना कि जो चलन आई है कि मट्टी के बर्तनों में खाना बनाना सबसे अच्छा होता है, क्योंकि यहाँ पर आपके जो फूड का न्यूट्रिशन होता है वो पूरा ही आपको मिलता है। तो इसलिए यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से कढ़ाई और थोड़े पॉट टाइप के मिल रहे थे, तो ये भी आप ले सकते हैं। मैं प्राइस बिल्कुल नहीं बता रही क्योंकि आप जाएंगे तो वो आपको कुछ और प्राइस बताएंगे, आपको थोड़ा सा अपने हिसाब से प्राइस लगाना पड़ेगा। लेकिन हाँ, जो मैंने लिए हैं वो मैंने कितने में लगाए हैं वो आगे आपको वीडियो में दिख जाएगा। मैंने क्या-क्या यहाँ से शॉपिंग करी है वो भी दिख जाएगा, और मैंने कितने में उनसे लिया और वो कितना बता रहे थे ये मैंने आगे वीडियो में बताया है, तो वो आप ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने बोनसाई के लिए बहुत सारे पॉट्स ख़रीदे हैं और वो आप देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपको मेरा थोड़ा भी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं, मुझे मोटिवेशन कहाँ से मिलेगा? आप ही लोग से तो मोटिवेशन मिलता है मुझे। तो आप लोग लाइक करिएगा और साथ में कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या चीज़ बहुत अच्छी लग रही है यहाँ पर। तो यहाँ पे सेरेमिक पॉट और जो अचार लगने के लिए मर्तबान होता है वो भी यहाँ पे मिल रहा है, कप मिल रहे थे। ये देखिए इस तरीके के अचार रखने के लिए बहुत अच्छा सा मर्तबान है और डाइनिंग टेबल पे रखने के लिए भी नमक और मिर्च के जो मर्तबान होते हैं वो भी मिल रहे थे। डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आपको इस तरीके के पेंटिंग्स मिल रही थी जो कि बिल्कुल टेराकोटा से ही बनी है और इनको पानी में आप रखिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। आपने देखा होगा मेरे गार्डन में बहुत सालों से है, करीबन पाँच से छः साल से वो है और एज it ऐसे ही है। तो ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं यहाँ से। और अगर आप अंदर में जाते हैं, बाहर इन्होंने छोटी-छोटी चीज़ें लगाई थी और अगर और अंदर में जाते हैं तो यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े से आपको प्लांटर मिल जा रहे थे। उर्ली मिल रही थी जो कि गार्डन डेकोरेट डेकोरेट करने के लिए बहुत अच्छा होता है और साथ में अगर आप दिवाली वगैरह में उर्ली लगाते हैं ना तो बहुत अच्छी लगती है। और यहाँ पे कोई एक दुकान नहीं है, हर दुकान पे आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके के प्राइस मिलेंगे। दोनों साइड लेफ्ट एंड राइट दोनों रोड साइड में आपको ये दुकानें मिल जाएंगी। तो चलिए अब देख लेते हैं मैंने क्या-क्या चीज़ें ली। तो लीजिए मैं आ गई हूँ घर और मैंने सारी ही चीज़ें यहाँ पे अरेंज कर दी हैं। तो यहाँ मैंने लिए हैं तबला वादक और बिल्कुल जोड़ी में लिए हैं। इसका प्राइस उन्होंने बताया था दो हज़ार रुपये, लेकिन करते कराते ये मुझे मिले हैं चौदह सौ के। तो आप भी थोड़ा कम ही से स्टार्ट करिएगा, तभी आपको अच्छे से वो बार्गेनिंग कर पाएंगे। उन्होंने पहले अट्ठारह सौ बोला, फिर मैंने नहीं बोला, नहीं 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 नहीं, तो मैंने भी थोड़ा सा लगाया था प्राइस, मैंने एक हज़ार बोल दिया था, लेकिन इन्होंने मुझे चौदह सौ या समथिंग साढ़े चौदह सौ में ये दोनों ही दिए हैं। इसके बाद में मैंने ये देखिए ये नाव प्लांटर लिया है, इसका भी प्राइस उन्होंने ज़्यादा ही बताया था। ये दोनों मैंने लिए हैं साढ़े पाँच सौ रुपये के और थोड़ा सा कम ज़्यादा वो लोग करते ही आपको बार्गेनिंग करके लेना ही पड़ेगा। और इसके साथ में ये देखिए मैंने इस तरीके के मटके जैसे लिए हुए हैं और ये कहाँ मैं लगाने वाली हूँ ये फ्यूचर जो वीडियो होगी उसमें आपको पता चल जाएगा। तो ये मैंने करीबन पाँच लिए हैं, दो मैंने वाइट लिए हैं, दो ग्रे लिए हैं और एक थोड़ा मल्टी कलर है। तो इसका प्राइस मैंने लगाया है वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी लगाया था और इन्होंने इसका प्राइस बताया था वन एट्टी। तो देखिए ये मैंने पाँच लिए हैं। इसके साथ में ये कप प्लांटर लिया है, ये डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये के मुझे मिले हैं और उन्होंने कितना बताया था I don't know, मुझे याद नहीं आ रहा है। और ये देखिए ये मैंने पूरा सेट लिया है, ये मुझे आठ सौ रुपये के तीन प्लांटर मिले हैं क्योंकि ये काफ़ी बड़े बड़े प्लांटर हैं और ये देखिए ये इस तरीके से बोनसाई में बहुत ही खूबसूरत लगने वाले हैं। तो आठ सौ में मुझे डील ठीक लगी थी। इसका प्राइस उन्होंने एक हज़ार बताया था पर मैंने आठ सौ रुपये दिए थे। तो इस तरीके के मैंने ये तीन प्लांटर लिए। इसके साथ में ये विंडचैम ली है जो कि मुझे ढाई ढाई सौ रुपये की मिली है, आ, एक ब्लू और एक आ, आ, क्या कहते हैं येलो रंग की मिली है। तो ये ढाई ढाई सौ रुपये की मुझे मिली है। तो इस तरीके से मैंने विंडचैम ली है। और इसके बाद में जो मैंने और शॉपिंग करी है ये इस तरीके के प्लांटर, ये भी मुझे वन ट्वेंटी ट्वेंटी के मिले हैं। और ये जो ये के आप देख रहे हैं बॉटल देख रहे हैं, ये वन ट्वेंटी का एक बॉटल है। इसका भी प्राइस उन्होंने वन एट्टी बताया था पर मैंने वन ट्वेंटी लगाया था। और ये पॉट उन्होंने जो है सेवन हंड्रेड बताया था पर मैंने फोर फिफ्टी लगाया था, पर वो उन्होंने फाइव हंड्रेड में मुझे दिया है।
तो ये काफ़ी बड़ा है, आपको देखने से पता नहीं लग रहा होगा, लेकिन काफ़ी बड़ा है कि आराम से छः से सात लोगों का खाना हम यहाँ पे बना सकते हैं। इसके बाद में मैंने देखिए ये कप प्लांटर और रखा हुआ है, तो ये भी मेरी उसी रेंज में 150 के रेंज में। और ये एक बड़ा सा प्लांटर है सर्कल में, ये मैंने बोनसाई के लिए लिया है और बहुत जल्द आपको वो भी आ, मैंने रिपोर्ट करूँगी, जो मेरा ओल्ड बोनसाई है वो भी मैं वीडियो शेयर करूँगी आपके साथ में। तो ये मुझे मिली है मे बी शायद टू फिफ्टी या थ्री हंड्रेड की थी समथिंग। तो ये पूरा टोटल मेरा जो सामान था ये मुझे मिला था चार हज़ार के करीब में। तो ये मैंने पूरा शॉपिंग करा है और होप सो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोग Lucknow से हैं तो बिल्कुल चिनहट के पास में जाकर आप दोनों साइड में थोड़ा सा घूमिए और जहाँ पे आपको रेट ठीक लगे वहाँ से ले सकते हैं। बहुत अच्छे लगते हैं इस तरीके के क्रिएशन अगर आप करते हैं अपने गार्डन में या घर को भी डेकोर करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो होप सो आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरी शॉपिंग भी। कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले कि आप लोगों को क्या चीज़ अच्छी लग रही है और क्या टॉपिक चाहते हैं उस पर भी कमेंट किया करिए। कुछ तो कमेंट आते हैं और मैं बिल्कुल बहुत जल्द जो कमेंट आए हैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ में मैं अपने वीडियो को कर रही हूँ एंड। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.